हेलो नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी। मैं आशीष पांडे स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel target for IQ में। दोस्तों, मेरे द्वारा करंट अफेयर्स की और लॉ के 50 क्वेश्चंस की मैंने पिछले जो आईपीसी एक्ट के 50, crpc के और कॉन्ट्रैक्ट लॉ के मैंने 50 50 क्वेश्चन डाले थे हिंदी भाषा में। आप लोग उसको जा कर के देख लें, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट क्वेश्चन है उसमें। और उसी के क्रम में आज जो ये क्लास है ये एविडेंस एक्ट की क्लास है। 50 क्वेश्चन है पूरे, पूरा वीडियो अंत तक देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि जो भी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत के तुरंत मिल सके। क्या पता कौन सा क्वेश्चन आपका आने वाले एग्जाम में इंतजार कर रहा हो। ठीक है, तो दोस्तों आज एविडेंस की क्लास है, पूरा वीडियो देखना है अंत तक, स्किप मत कीजिएगा। 50 क्वेश्चन है, लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इसको अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। देखिए पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। पहला क्वेश्चन कह रहा है, प्रलोभन, धमकी या वाचन से वचन से पैदा हुए मन पर प्रभाव के दूर हो जाने के पश्चात की गई संस्वीकृति किस धारा के अंतर्गत सुसंगत है? धारा 28, धारा 24, धारा 29, धारा 30। तो देखिए इसका जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, धारा 28 में ये सुसंगत है। दूसरा देखिए क्या कह रहा है, गुप्त रखने के वचन के अधीन या उसे प्राप्त करने के लिए की गई प्रवचना के परिणाम स्वरूप इस बात की जानकारी दिए बिना कि संस्वीकृति का साक्ष्य के रूप में उपयोग किया जाएगा या किस धारा में सुसंगत है? 24, 25, 27 व 28 या धारा 29 में। तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, धारा 29 में। तीसरा देखिए, जब किसी अभियुक्त की संस्वीकृति आईपीसी की धारा 164 में मौजूद रीति से रिकॉर्ड नहीं की गई है तथा वह मजिस्ट्रेट का मौखिक साक्ष्य या सिद्ध करने के लिए कि इस प्रकार से स्वीकृति की गई कि ग्राह्य नहीं है या किस वाद में अभिनिर्धारित किया गया है? उत्तर प्रदेश राज्य बनाम सिंघाड़ा सिंह में, राजस्थान राज्य बनाम रहमान में, आमिनी बनाम केरल राज्य में या धनंजय रेड्डी बनाम कर्नाटक राज्य में। तो इसका जो सही जवाब है वह है आपका ऑप्शन नंबर ए, उत्तर प्रदेश राज्य बनाम सिंघाड़ा सिंह में। क्वेश्चन नंबर चौथा है, सह अभियुक्त की संस्वीकृति किस धारा के अधीन सुसंगत है? धारा 30 में, धारा 24 में, धारा 133 में या कोई नहीं इनमें से। तो इसका जो सही जवाब है वह है आपका ऑप्शन नंबर ए, धारा 30 में। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने निर्णीत किया था कि सह अभियुक्त की संस्वीकृति बहुत कमजोर प्रकार का साक्ष्य है और इस प्रकार की संस्वीकृति दोष सिद्ध का आधार नहीं बन सकती? ए नाथू बनाम उत्तर प्रदेश राज्य, बी रामप्रकाश बनाम पंजाब राज्य, सी कश्मीरा सिंह बनाम मध्य प्रदेश राज्य या डी नन ऑफ the above. तो पांचवे का जो सही आंसर है वो है आपका option number C, Kashmira Singh बनाम मध्य प्रदेश राज्य, ऑप्शन नंबर सी। देखिए अगला क्या कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 30 के अधीन एक अभियुक्त की संस्वीकृति सह अभियुक्त के विरुद्ध कब प्रयुक्त हो सकती है? ए अनुसृत साक्ष्य के रूप में, बी केवल संपोषक साक्ष्य के रूप में, सी सारभूत साक्ष्य के रूप में या ऊपर में से कोई भी नहीं। छठे का डी। तो इसका जो आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, केवल संपोषक साक्ष्य के रूप में। क्वेश्चन नंबर 7 देखिए क्या करा है, सह अभियुक्त द्वारा अपराध करने के लिए समय दिया गया वह कथन है किस धारा के अधीन ग्राह्य है? ठीक है, धारा छः, धारा आठ, धारा तीस या पूर्णतः अग्राह्य है। तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका धारा तीस के अंतर्गत ग्राह्य है। आठवां देखिए, स्वीकृतियाँ क्या है? स्वीकृत विषयों का निश्चायक सबूत नहीं है। ए, स्वीकृति विषयों का निश्चायक सबूत है। बी, विबंध के रूप में प्रवर्तित नहीं होती है, किसी महत्व की नहीं है। तो आठवें का जो सही जवाब है वह है आपका ऑप्शन नंबर ए, स्वीकृति विषयों का निश्चायक सबूत नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम के कौन से प्रावधान अनुसृत साक्ष्य के नियम के अपवाद का प्रावधान करते हैं? ए धारा सत्रह से उनतालीस, बी धारा बत्तीस से तैंतीस, सी धारा चौंतीस से पैंतीस या फिर डी उपयुक्त सभी धाराएं। तो नवे का जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, धारा बत्तीस से तैंतीस। दसवां देखिए, मुकरी गई संस्वीकृति का साक्षिक मूल्य यह है कि अभी भी एक साक्ष्य रहती है, साक्ष्य तो रहती है परंतु एक कमजोर साक्ष्य, एक संपुष्टि का साक्ष्य बन जाती है या फिर डी एकमात्र साक्ष्य से अन्य साक्ष्य में परिवर्तित हो जाती है। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, एक संपुष्टि साक्ष्य, संपुष्टि का साक्ष्य बन जाती है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए दोस्तों क्या कह रहा है कि कथन सभी स्वीकृतियां संस्वीकृतियां होती हैं। एक कथन है, स्टेटमेंट कि सभी स्वीकृतियां संस्वीकृतियां होती हैं परंतु सभी संस्वीकृतियां स्वीकृतियां नहीं हो सकती। ये क्या है? असत्य है, सत्य है, पार्शली असत्य है या पार्शली सत्य है या उपरोक्त में से कोई नहीं है। तो ग्यारहवें का जो सही जवाब है ये असत्य है। ठीक है, ये असत्य है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सब। स्वीकृतियां क्या होती हैं? निश्चायक सबूत होती हैं, विबंध के रूप में प्रवर्तित हो सकती हैं, हमेशा असंगत होती हैं या फिर डी नन ऑफ the above. तो बारहवें का जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, विबंध के रूप में प्रवर्तित हो सकती हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या कह रहा है कि मृत्युकालिक कथन साक्ष्य के रूप में अग्राह्य होता है यदि वह अपूर्ण है, मौखिक है, पुलिस अधिकारी द्वारा अभिलिखित है, संकेतों द्वारा अभिव्यक्त है, है ना। मृत्युकालिक कथन जैसे कोई है, विक्टिम है, वो उसको मरने वाला है, उसके पहले उसने जो बोला हुआ है वो स्टेटमेंट क्या होता है? तो तेरह वो अगर अग्राह्य है, साक्ष्य के रूप में अग्राह्य होता है कब? नहीं, नहीं माना जाता है कब? जब वह तेरहवां अपूर्ण है। मतलब आपने देखा होगा पुरानी पिक्चरों में होता क्या था कि हॉस्पिटल ले जा रहे हैं, अब हीरो का बाप है, पिता है, वो मरते मरते बस खाली प्रेम बोल के चला जाता है, अब आगे चोपड़ा है कि क्या है ये नहीं है, तो वो अपूर्ण है, इसलिए वो अग्राह्य होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह क्या कर रहा है? निम्नलिखित श्रुति साक्ष्य के नियम का अपवाद नहीं है। ए मृत्युकालिक घोषणा, रेस जेस्टे, सी विशेषज्ञ की राय या संस्कृतियाँ। श्रुति साक्ष्य के नियम का अपवाद नहीं है। तो इसका सही जवाब है आपकी ऑप्शन नंबर सी, विशेषज्ञ की राय। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, मृत्युकालिक कथन ग्राह्य कब होता है? केवल दीवानी मामलों में, केवल दांडिक मामलों में, दीवानी और दांडिक मामलों में या परिस्थिति पर निर्भर करता है। तो पंद्रहवें का ऑप्शन क्या है आपका? ऑप्शन नंबर सी, दीवानी और दांडिक दोनों मामलों में ग्राह्य होता है। क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कह रहा है कि अनुसृत साक्ष्य साक्ष्य नहीं है, निम्नलिखित में से कौन साक्ष्य के उपरोक्त नियम का एक अपवाद है? धारा चौदह, धारा सत्ताईस, धारा बत्तीस, धारा तेईस। तो सही जवाब है इसका आपका ऑप्शन नंबर सी, धारा बत्तीस।
अगला क्वेश्चन देखते क्या करा, कौन सी परिस्थिति में आपकी दृष्टि में मृत्युकालीन घोषणा साक्ष्य में अग्राह्य है? यदि वह मौखिक है, यदि वह संकेत मात्र द्वारा बताई गई है, यदि घोषणा करने वाला व्यक्ति जीवित रह गया, यदि वह संपुष्टि सहित है। तो सत्रहवें का जो सही बात जवाब है वो है यदि वह घोषणा केवल यदि घोषणा करने वाला व्यक्ति जीवित रह गया है। अट्ठारह देखिए, उसकी हत्या के लगभग छः माह पूर्व मृतक ने पुलिस अधीक्षक जबलपुर को पत्र लिखा जिसमें उसने संरक्षण देने के लिए यह अभिकथन करते हुए कि उसको का से क्षति की आशंका थी और वह अपने जीवन के भय में था। पत्र धारा के अंतर्गत ग्राह्य है। ठीक है, जैसे कि जब मरा है उसके छः महीने पहले उसने ये चीज़ें लिखी थी पुलिस अधीक्षक को, एसपी जबलपुर को। तो ये जो अभिकथन है ये किस धारा के अंतर्गत ग्राह्य है? पाँच छः आठ बत्तीस। तो अट्ठारहवें का सही जवाब है धारा बत्तीस। ठीक है, धारा बत्तीस। गलत उत्तर बताइए। देखिए, साक्ष्य निम्न प्रकार हो सकता है: प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष, प्राथमिक द्वितीयक, मौखिक दस्तावेजी, प्रक्रियात्मक एवं सारवान। देखिए, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष भी हो सकता है, प्राथमिक द्वितीयक भी होता है, मौखिक एवं दस्तावेजी भी होता है। गलत उत्तर क्या है इसका? ऑप्शन नंबर डी, ये केवल प्रक्रियात्मक होता है, सारवान नहीं होता है। ठीक है, प्रक्रियात्मक ये गलत है। Under the provision of Indian Evidence Act, A, admissions and confusions have the same meaning, admission and confusion have the different meaning, C, admission are a matter in criminal trial, या फिर D, confusion are a matter of in a civil trial. तो इसका जो सही जवाब है बीसवें का वो है आपका option number B, admissions and confusion have the different meaning. इक्कीस देखिए, साक्ष्य विधि का एक उद्देश्य न्यायालयों द्वारा किए गए अन्वेषणों को साधारण सुविधा की सीमा के अंदर निबंधित करना है। यह स्टेटमेंट किसका है? वेस्ट का है, वुडरफ आमिर अली का है, जस्टिस चंद्रचूड़ का है, या फिर D justice P R Krishna का है। तो इक्कीस का जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, ये न्यायाधीश वेस्ट का है। बाईसवां देखिए, कुछ अपवादों के साथ आमतौर पर यह स्वीकार किया जाता है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम इंग्लिश साक्ष्य विधि को समेकित करता है। यह संप्रेषण किया गया है किसके द्वारा? विगमोर के द्वारा, ग्लेडहिल के द्वारा, निपत के द्वारा या सुब्बा राव के द्वारा। तो ये किया गया आपका ऑप्शन नंबर डी, न्यायमूर्ति सुब्बा राव के द्वारा। क्वेश्चन तेईस देखते हैं, कोई भी ऐसा तथ्य जिसमें प्रमाणकारी बल हो साक्ष्य कहलाता है। साक्ष्य शब्द की यह परिभाषा की दी थी किसने? साइमन ने दी थी, स्टीफन ने दी थी, स्टोन ने दी थी या टेलर ने दी थी। तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, ये दिया था प्रोफेसर साइमन के द्वारा। क्वेश्चन नंबर चौबीस क्या कह रहा है कि विवाद्यक तथ्य का प्रधान तथ्य के अतिरिक्त क्या कहा जाता है? Factum probandi, facta probanda, facta provenance या फिर डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसको कहा जाता है फैक्टा प्रोवेनेंस। ठीक है, facta provenance, option number C right answer है। ट्वेंटी फाइव देखिए, साक्ष्य अधिनियम के संबंध में निम्न कथनों में से कौन सा सही है? ए, अधिनियम के विधेयक का प्रारूप सर हेनरी मेन ने तैयार किया। बी, अधिनियम के विधेयक का प्रारूप सर जेम्स स्टीफन ने तैयार किया। अधिनियम के विधेयक का प्रारूप द्वितीय विधि आयोग के द्वारा तैयार किया गया था, या नन ऑफ the above. तो देखिए कौन सा कथन सही है, तो इसमें जो पच्चीस का सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, अधिनियम के विधेयक का प्रारूप सर जेम्स स्टीफन ने तैयार किया था। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, भारतीय साक्ष्य अधिनियम का प्रवर्तन कब हुआ था? एक अक्टूबर अठारह सौ बहत्तर, एक सितंबर अठारह सौ बहत्तर, एक जुलाई अठारह सौ बहत्तर या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो छब्बीस का सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, एक सितंबर अठारह सौ बहत्तर।
सत्ताईस, साक्ष्य अधिनियम किस प्रकार की विधि है? अभी डिस्कस हो चुका है पिछले क्वेश्चन में, फिर से देख लीजिए। केवल प्रक्रियात्मक, केवल प्राकृतिक, सारवान, नन ऑफ the above. तो मैंने उसमें बताया था कि केवल प्रक्रियात्मक होती है, सारवान नहीं होती है। तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, केवल प्रक्रियात्मक विधि होती है। अट्ठाईस देखिए, निम्नलिखित में से किसने लिखा है कि इस आरोप में बल है कि साक्ष्य अधिनियम सबूत पर जितना बल देता उतना सत्य पर नहीं। ठीक है, साक्ष्य अधिनियम सबूत पर जितना बल देता उतना सत्य पर नहीं, ये किसने कहा है? Justice B R Krishna Iyer, justice P N Bhagwati, Lord Macaulay, justice Home. तो अट्ठाईस, कई बार आपने देखा होगा साक्ष्य के अभाव में छूट जाते हैं लोग, ठीक है, गुनाहगार छूट जाते हैं, लेकिन अपना कानून कहता है कि सौ गुनाहगार छूट जाएं लेकिन एक बिना बेगुनाह को सजा ना हो। तो साक्ष्य पर ज़्यादा बल तो दिया ही जाता है, और जब तक प्रूफ नहीं होगा तो कैसे पता चलेगा कि वो अपराधी है या नहीं है। और कई बार इन्हीं प्रूफ की कमी से अपराधी छूट जाते हैं, उनके खिलाफ कोई बोलने की हिम्मत नहीं जुटा पाता, गवाह नहीं आते, गवाह होते हैं तो मार दिया जाता है। तो ये जो स्टेटमेंट है एक तरीके से सही भी है कि साक्ष्य अधिनियम सबूत पर ज़्यादा बल देता है उतना सत्य पर नहीं। तो ये किसने दिया था? ए बी सी डी, चार ऑप्शन है। अट्ठाईस का सही जवाब है आपका option number A, justice B R Krishna Iyer ने। उनतीस देखिए, प्रवेश शब्द को भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर में परिभाषित किया गया है, धारा सोलह, धारा सत्रह, धारा अट्ठारह, धारा बीस। तो उनतीस का जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, धारा सत्रह। तीसरा देखिए, भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की धारा पचहत्तर किससे संबंधित है? तो सार्वजनिक दस्तावेज, निजी दस्तावेज, सार्वजनिक दस्तावेजों की प्रमाणित प्रतियां या अन्य आधिकारिक दस्तावेजों का प्रमाण। तो तीस का जो सही जवाब है वो है धारा पचहत्तर आपका जो है संबंधित है वो है आपका बी, निजी दस्तावेज, ठीक है, प्राइवेट डॉक्यूमेंट से। अगला देखते हैं, भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की धारा तेईस किससे संबंधित है? ए, सिविल मामलों में प्रवेश की प्रासंगिकता, दस्तावेजों की सामग्री के संबंध में मौखिक प्रवेश की प्रासंगिकता, इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड की सामग्री के संबंध में मौखिक प्रवेश की प्रासंगिकता, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इकतीस का जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, सिविल मामलों में प्रवेश की प्रासंगिकता। बत्तीस देखिए, प्रतिकूल पक्ष द्वारा किसी गवाह की जांच को उसका कहा जाएगा। प्रतिकूल पक्ष द्वारा किसी गवाह की जांच को उसका क्या कहा जाएगा? मुख्य परीक्षा, जिरह, पुनः परीक्षा, या इनमें से कोई नहीं। तो बत्तीस का क्या है? ऑप्शन नंबर बी सही जवाब है, जिरह कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा? जिरह। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, एक गवाह जो बोलने में असमर्थ हो उसे क्या कहा जाएगा? बहरा गवाह, गूंगा गवाह, शत्रुतापूर्ण गवाह या अविश्वसनीय गवाह। उसको कहा जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गूंगा गवाह। ठीक है, अगला देखते हैं, भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर के अंतर्गत न्यायालय अशिष्ट अथवा कलंकात्मक प्रश्नों की अनुमति दे सकता है यदि ये विवादित तथ्यों से संबंधित हो, ये अभियुक्त के चरित्र से संबंधित हो, अभियुक्त को आपत्ति न हो या अभियोजक इसकी मांग करे। तो चौंतीस का जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, ये विवादित तथ्यों से संबंधित हो।
देखिए डिटेल देख लेते हैं। भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा, ठीक है, धारा एक सौ इक्यावन के तहत न्यायालय किन्हीं प्रश्नों का या पूछताछ का जिन्हें वह अशिष्ट या कलंकात्मक समझता है, चाहे ऐसे प्रश्न या जांच न्यायालय के समक्ष कुछ प्रभावित करने की प्रवृत्ति रखते हों, निषेध कर सकेगा जब तक कि वो विवादात्मक तथ्यों के या उन विषयों के संबंध में ना हो। ठीक है, क्वेश्चन पैंतीस क्या कह रहा है कि गवाह की परीक्षा के समय कैसे प्रश्न नहीं पूछा जा सकेगा जो अपमानित करने के आशय से हों, जो क्षुब्ध करने के आशय से हों, ठीक है, और अनावश्यक रूप से संतापकारी हो या उपयुक्त सभी प्रकार के प्रश्न। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब है। इस, इस सारे प्रकार के प्रश्न गवाह की परीक्षा के समय नहीं पूछा जा सकता। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की किस धारा के अनुसार न्यायालय ऐसे प्रश्न का निषेध करेगा जो उसे प्रतीत होता है कि वह अपमानित या क्षुब्ध करने के लिए आशयित है या जो यद्यपि स्वयं में उचित है, तथापि रूप में न्यायालय को ऐसा प्रतीत होता है कि वह अनावश्यक तौर पर संतापकारी हैं। धारा एक सौ पचास, धारा एक सौ इक्यावन, धारा एक सौ बावन, धारा एक सौ तिरपन। छत्तीस का सही जवाब है आपका ऑप्शन नंबर सी, धारा एक सौ बावन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सैंतीस, एक साक्षी से पूछा जाता है कि क्या उसे किसी अपराध के लिए पूर्व दोष सिद्ध किया गया था, वह मना करता है, उसकी पूर्व दोष सिद्धि का साक्ष्य दिया जाता है। यह साक्ष्य क्या है, ग्राह्य होगा, अग्राह्य होगा, या न्यायालय का विवेक विवेकाधिकार है, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सैंतीस का जो सही जवाब है यह साक्ष्य जो है ग्राह्य होगा। ठीक है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा एक सौ तिरपन, धारा एक सौ तिरपन के अपवाद एक के अनुसार यदि किसी साक्षी से पूछा जाए कि क्या वह पूर्व में किसी अपराध के लिए दोष सिद्ध हुआ है तो उसका प्रत्याख्यान करे तो उसकी पूर्व दोष सिद्धि का साक्ष्य दिया जा सकेगा, अतः यह साक्ष्य ग्राह्य है। ठीक, अड़तीस देखिए, पक्षद्रोही साक्षी का क्या अर्थ है? प्रतिकूल साक्षी, प्रभावी साक्षी, साक्षी जो सत्य बोलने का इच्छुक है, साक्षी जो सत्य बोलने का इच्छुक नहीं है। तो अड़तीस का जो सही जवाब है वो है आपका डी, वो है आपका डी, साक्षी जो सत्य बोलने का इच्छुक नहीं है वो है पक्षद्रोही साक्षी। पंचम बना ए I R उन्नीस सौ तीस के बाद में अभी निर्धारित किया गया कि पक्षद्रोही साक्षी वह है जो अपने साक्ष्य देने के ढंग से जाहिर करता है कि वह न्यायालय को सच बताने का इच्छुक नहीं है, मतलब गोलमोल घुमा रहा है कोर्ट को। तो भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा एक सौ चौवन पक्षद्रोही साक्षी के बारे में बताती है। भारतीय साक्ष्य अधिनियम की कौन सी धारा पक्षद्रोही साक्षी के बारे में बात करती है? देखिए अभी अभी आया है धारा एक सौ चौंतीस, एक सौ पचपन, एक सौ चौवन, एक सौ सत्तावन। तो उनतालीस का जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी एक सौ चौवन। ठीक है, ये ऊपर नीचे हो गया लेकिन ऑप्शन नंबर बी एक सौ चौवन। क्वेश्चन नंबर चालीस क्या पक्षद्रोही साक्षी वह है जो सत्य नहीं बताता, विरोधी पक्षकार के विरुद्ध कथन करता है, उस पक्षकार के विरुद्ध कथन करता है जिसने उसे साक्षी के रूप में बुलाया है, सत्य बताने का इच्छुक नहीं है और उसके विरुद्ध कहता है जिसने उसे अपने पक्ष के साक्षी के रूप में बुलाया है। तो इसका अभी देखिए वो सत्य बताने का इच्छुक नहीं होता। Option number D is right answer.
पक्षद्रोही साक्षी के बारे में प्रत्यक्ष प्रावधान साक्ष्य अधिनियम में नहीं है, किंतु अधिनियम की धारा एक सौ चौवन में पक्षद्रोही साक्षी से न्यायालय की अनुज्ञा से ऐसा प्रश्न पूछे जाने को बंद किया गया है जो प्रतिपक्षी द्वारा प्रतिपरीक्षा में किया जा सकता है। ऐसा केवल तब होता है जब कोई साक्षी पक्षद्रोही हो जाता है। सत्यपा बनाम दिल्ली प्रशासन ए आई उन्नीस सौ चौहत्तर तीन सौ तीन के मामले में उच्चतम न्यायालय ने स्पष्ट किया है कि पक्षद्रोही गवाह उसे कहते हैं जो उसे बुलाता है। जैसे मैंने बुलाया कि चलो भैया मेरे पक्ष में गवाही दो, और वहाँ पता चला वो कोर्ट में पहुँचा, वो मुकर गया और ऊपर उल्टा मुझे ही उसने उल्टा फंसा दिया और सज़ा दिलवा दी। तो ऐसे ही लोग द्रोही होते हैं, द्रोही नहीं पक्षद्रोही होते हैं धारा एक सौ चौवन के अनुसार, ठीक है। इकतालीस, धारा तीन सौ पच्चीस भारतीय दंड संहिता के मामले में मुख्य परीक्षा के दौरान पीड़ित अभियोजन प्रकरण से इनकार करता है। भारतीय साक्ष्य अधिनियम के किस प्रावधान के तहत लोक अभियोजक पीड़ित से सूचक प्रश्न पूछ सकता है? एक सौ उनतालीस, एक सौ चौवन, एक सौ चौवालीस, एक सौ पैंसठ। तो इकतालीस का सही जवाब है आपका ऑप्शन नंबर सी, धारा एक सौ चौवन, ठीक है। इकतालीस का सही जवाब है धारा एक सौ चौवन। साक्ष्य विधि के अधीन पक्षद्रोही साक्षी का कथन क्या सुसंगत है, विश्वसनीय है, विश्वसनीय नहीं है, कोई साक्षिक मूल्य नहीं रखता। तो बयालीस का क्या है? साक्ष्य विधि के अधीन पक्षद्रोही साक्षी का कथन क्या है? ऑप्शन नंबर बयालीस का विश्वसनीय, ठीक है। तिरालीस, भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर के अंतर्गत पक्ष विरोधी साक्षी कथन असंगत है, आधारित हुआ जा सकता है, आधारित नहीं हुआ जा सकता है, कोई साक्ष्यात्मक महत्व नहीं है। तो तिरालीस का ऑप्शन है आधारित हुआ जा सकता है, ऑप्शन नंबर बी। साक्ष्य विधि के अधीन पक्षद्रोही साक्षी का कथन विश्वसनीय है, ऑप्शन नंबर बी। आर बनाम प्रिंस अठारह सौ नवासी A twenty three Q B D एक सौ अड़सठ के प्रकरण में किस न्यायालय ने कहा कि उन अपराधों में जो विधिक अपकृत्य मनुष्य द्वारा बनाई गई विधि का उल्लंघन है, अभियोजन पक्ष का दुराशय सिद्ध करना होता है, जबकि ऐसे अपराधों में जो स्वयं में विधि और नैतिक रूप से हानिप्रद है उनमें विशिष्ट रूप से दुराशय को सिद्ध नहीं करना पड़ता है, दुराशय मान लिया जाता है। ठीक है, किस न्यायालय ने कहा, कौन थे वो जज? न्यायमूर्ति ब्रैट, न्यायमूर्ति ब्लैकबर्न, न्यायमूर्ति ब्रैमवेल, न्यायमूर्ति डेमन। तो 45 का जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, न्यायमूर्ति डेमन। भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर का उद्देश्य उद्देशिका के अनुसार क्या है? क्वेश्चन नंबर छियालीस, साक्ष्य की विधि को परिभाषित और संशोधित करना ए, साक्ष्य की विधि को समेकन, परिभाषा और संशोधन करना, साक्ष्य की विधि का प्रकटन, परिभाषा और संशोधन करना, या फिर डी, साक्ष्य की विधि का प्रकटन, समेकन, परिभाषा और संशोधन करना। तो ऑप्शन नंबर छियालीस का जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, साक्ष्य की विधि का प्रकटन, समेकन, परिभाषा और संशोधन करना। तो 47 का सही जवाब, 46 का सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी। 47 देखते हैं कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की किस धारा के अनुसार एक दस्तावेज की अंतर्वस्तु का द्वितीयक साक्ष्य दिया जा सकेगा, जबकि मूल इस प्रकृति का है कि उसे आसानी से हस्तांतरित नहीं किया जा सकता। धारा पैंसठ, धारा पैंसठ अड़ा, धारा पैंसठ घा, धारा पैंसठ गा, धारा पैंसठ खा। तो सैंतालीस का जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, धारा पैंसठ घा।
अड़तालीस देखते हैं, कौन सा दस्तावेज लोक दस्तावेज है? जो प्रभुता संपन्न प्राधिकारी के कार्यों के अभिलेख हैं, जो किसी राज्य में रखे गए प्राइवेट दस्तावेजों के लोक अभिलेख हैं, जो शासकीय निकायों के कार्यों के अभिलेख हैं, या ऑल ऑफ the above. तो देखिए इसका सही जवाब है वो है ऑल ऑफ the above. ठीक, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की किस धारा में सार्वजनिक दस्तावेजों का उल्लेख है? बहत्तर, तिहत्तर, चौहत्तर और पचहत्तर। तो सही जवाब है आपका धारा चौहत्तर। सार्वजनिक का इसमें है, और अभी देखिए थोड़ी देर पहले आया था क्वेश्चन कि निजी दस्तावेजों का उल्लेख किसमें था, तो पिछले क्वेश्चन में है धारा पचहत्तर। देखिए लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ शेयर जरूर कर दीजिएगा, लाइक कमेंट कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। इससे क्या होता है कि एजुकेटर का मनोबल बढ़ता है और वो आज अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपके लिए लाने का प्रयास करता है। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, टारगेट फॉर IQ ऐप को डाउनलोड कर दीजिए, वहाँ पर हर सारे कोर्स की जो, जो जानकारी है वहाँ पर आपको मिल जाएगी। ऐप आप गूगल ऐप से डाउनलोड कर सकते हैं। निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में दस्तावेज के संबंध में द्वितीयक साक्ष्य नहीं दिया जा सकेगा? ए, जबकि यह दर्शित किया जावे कि मूल उस व्यक्ति के कब्जे में है जिसके विरुद्ध उस दस्तावेज को साबित किया जाना है। बी, जबकि मूल उस व्यक्ति के कब्जे में हो जो उसे साबित करना चाहता हो। तो इसका जो सही जवाब है option number B, option number B is right answer. ठीक है, तो दोस्तों ये थी आज की एविडेंस की 50 क्वेश्चन की क्लास। आशा करता हूँ अच्छी लगी हो। शेयर लाइक कमेंट कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करके ऐप भी डाउनलोड कर दीजिएगा टारगेट फॉर IQ का। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आशीष पांडे को इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।